हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. आज मैं आपको जानकारी देने आया हूं पंजाब में Baba Farid university of health science के द्वारा BSc नर्सिंग कोर्स में ADMISSION PROCESS के बारे में। और बच्चों, पंजाब में BSc नर्सिंग कोर्स करने के लिए आपको PPMET के नाम से एक एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है। तो उस एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कैसे करें कि हमारा सिलेक्शन टॉप इंस्टीट्यूशन में, टॉप गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में हो जाए। साथ ही साथ मैं पेपर पैटर्न की भी बात करने वाला हूं। तो देखिएगा, सबसे पहले तो अगर बच्चों आप पंजाब से BSc नर्सिंग करना चाहते हैं तो ये दो तीन चीजें हैं जो आप हमेशा ध्यान रखिए। आपके ट्वेल्थ में बायोलॉजी होना चाहिए, आपकी मिनिमम एज सत्रह साल होनी चाहिए और आप पंजाब के मूल निवासी होने चाहिए या एनआरआई भी अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी बड़ी बात है, अगर आप पंजाब में आपके मदर और फादर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो भी आप punjab BSc NURSING का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके बाद में फॉर्म कब आने वाले हैं, तो फॉर्म बच्चों या तो जून में आएंगे या जुलाई में। और PPMET BSc NURSING ENTRANCE EXAM या तो जुलाई लास्ट में होगा और या बच्चों अगस्त फर्स्ट में होगा। क्लियर है कि नहीं? बिल्कुल क्लियर है जी। बच्चों जो PPMET का एंट्रेंस एग्जाम होता है उसमें नर्सिंग एप्टीट्यूड के 20 क्वेश्चन, फिजिक्स के 20, केमिस्ट्री के 20, बायो के 20 और इंग्लिश के 20, टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे। और बच्चों प्रत्येक क्वेश्चन 4 नंबर का है, तो पूरा जो पेपर रहेगा आपका वो 400 मार्क्स का होता है। 400 नंबर का पूरा पेपर आएगा। पेपर में बच्चों नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा, इंग्लिश मीडियम में पेपर होगा और पेपर का लेवल वेरी इजी, ठीक है। और अगर हम सिलेबस की बात करें बच्चों तो इस PPMET के एग्जाम में सिलेबस रहता है इलेवेंथ और ट्वेल्थ का, है ना। इलेवेंथ ट्वेल्थ का क्या रहेगा? फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में सिलेबस रहेगा। इंग्लिश में बच्चों बेसिक ग्रामर पूछी जाएगी और नर्सिंग एप्टीट्यूड के अंदर भी, नर्सिंग एप्टीट्यूड में बेटा जो हेल्थ से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, विटामिन माल न्यूट्रिशन है, है ना। इसके अलावा viral disease, bacterial disease, hospital के अंदर अलग अलग इंस्ट्रूमेंट के बारे में, हॉस्पिटल डिपार्टमेंट के बारे में, अलग अलग नेशनल हेल्थ जो पॉलिसीज है उनके बारे में क्वेश्चन आता है, नेशनल हेल्थ मिशन के बारे में आता है। इंग्लिश में fill in the blanks, correct word से लेकर क्वेश्चन आते हैं, सिनोनॉम्स एंटोनॉम्स यानी अपोजिट वर्ड के बारे में क्वेश्चन आता है, वन वर्ड के क्वेश्चन आते हैं, है ना, और प्री पोजिशन के क्वेश्चन आते हैं। स्पेलिंग गलत दी जाती है, है ना, अलग अलग स्पेलिंग के ऑप्शन होते हैं, उनमें से जो करेक्ट स्पेलिंग है वो आइडेंटिफाई करनी होती है। तो स्पेलिंग चेक के क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा बच्चों एक्टिव और पैसिव वॉइस के क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच के क्वेश्चन आते हैं। तो basic English grammar, basic English grammar के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। नर्सिंग एप्टीट्यूड में बच्चों nutrient, temperature, blood pressure, malnutrition, biochemical waste, है ना, ये बेसिक बेसिक चीजें आपकी एग्जाम में पूछी जाती है, है ना, बिल्कुल जी। अब बच्चों अगर हम बात करें प्रीवियस ईयर की, तो प्रीवियस ईयर को जो एग्जाम हुआ था PPMET का, वो बेटा ट्वेंटी थर्ड जुलाई को हुआ था। इस बार चांस है एग्जाम के अगस्त में होने के, ठीक है कि नहीं है, बिल्कुल जी। तो ये बड़ी बात है अपने आप में और आपको पता होनी चाहिए। अब बच्चों सबसे बड़ी बात यही है कि भाई फॉर्म कौन सी वेबसाइट पे फिल करेंगे, W W W dot B F U H S dot S C dot in, ये वेबसाइट है जिस पे ऑनलाइन फॉर्म फिल होंगे। ओके, बिल्कुल। अब बहुत सारे बच्चे हैं जो मेरे से पूछ रहे हैं कि सर पंजाब के BSC नर्सिंग के हमें टॉप गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन लेना है, हम किस तरह की स्ट्रेटेजी फॉलो करें। तो देखिए बच्चों, सबसे पहली बात तो ये है कि अगर आप गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना चाहते हैं तो सबसे पहला काम यही है बच्चों कि आप अपना जो कंप्लीट सिलेबस है वो बच्चों एक बार रिवाइज कर लीजिएगा फटाफट से। अगर आपने अभी तक अपना पूरा सिलेबस तैयार नहीं किया है तो कम से कम बच्चों मई तक, मई तक जो है आपका एक बार रिवीजन हो जाना चाहिए। मई लास्ट तक आप एक बार सिलेबस बच्चों कंप्लीट कीजिएगा, है ना। और इसके अलावा बच्चों आप थ्री से फोर टाइम रिवीजन करिए, ठीक है ना। सीधी सी बात है, आप जो है तीन से बच्चों चार बार जो है अपने सिलेबस का क्या करिएगा, रिवीजन करिएगा, ठीक है कि नहीं है, बिल्कुल जी। और आप अपना एक यूनिक स्टडी प्लान बनाइए बच्चों, और स्टडी प्लान में आप इस तरह से अपना एक स्टडी प्लान बनाएं जिसमें आप डेली जैसे फोर से फाइव आवर्स बच्चों आप क्लासेस को दीजिएगा, है ना। और इसी तरह से आप मिनिमम बच्चों छह घंटे जो हैं अपनी सेल्फ स्टडी को और रिवीजन को दीजिएगा कि डेली आप कम से कम छह घंटे जो हैं वो रिवीजन कर सकें। और रिवीजन जब भी करते हैं बच्चों, क्योंकि एक बार इलेवेंथ और ट्वेल्थ आप कंप्लीट पढ़ चुके हैं, आप ट्वेल्थ पास आउट हैं तो एक एक बार तो पढ़ ही चुके हैं ना अपना सिलेबस। तो इसलिए बच्चों आप जब भी अपने किसी भी चैप्टर को पढ़ते हैं तो पहले उसकी थ्योरी पढ़ें, और थ्योरी को भी बहुत डीप लेवल पे जाके नहीं पढ़ना है। PPMET का एग्जाम बहुत इजी होता है, बहुत सिंपल होता है बेटा, है ना, बिल्कुल जी। और इसके अलावा आप जितने भी चैप्टर की थ्योरी पढ़ते हैं उस चैप्टर के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जरूर प्रैक्टिस करें।
मैक्सिमम क्वेश्चन आप ऑब्जेक्टिव प्रैक्टिस करने की आदत डालिए, ठीक है ना। बिल्कुल, अगर आपके पास क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए कंटेंट नहीं है तो आप Vijay Education app download करके Vijay Education का ब्रह्मास्त्र फोर जीरो बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ये Vijay Education की बुक्स है बेटा टू डबल नाइन की, जिसमें physics, chemistry, biology, nursing aptitude और इंग्लिश, इन पांचों सब्जेक्ट के चैप्टर वाइज क्वेश्चन है और साथ में उनका आंसर है। मॉडल पेपर है इस बुक्स में, प्रीवियस ईयर का पेपर है। तो कुल मिला के कहने का मतलब यह है बच्चों, आप ये बुक्स भी ऑर्डर कर सकते हो क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए। इसमें आपको इंग्लिश मीडियम में प्रत्येक चैप्टर के क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है ना। बिल्कुल जी, ये बुक्स आप Vijay Education dot com website से ऑर्डर कर सकते हो, Vijay Education app से ऑर्डर कर सकते हो, या स्क्रीन पे एक नंबर दिख रहा है उस नंबर पे आप व्हाट्सएप पर एड्रेस भेज के या कॉल करके भी ऑर्डर कर सकते हो। पाँच से सात दिन में बुक्स आपके घर तक डिलीवर हो जाएगी। प्यारे बच्चों ध्यान देना। अब दूसरी बड़ी बात है, Vijay Education app के अंदर अगर आप ऑनलाइन बैच लेते हो तो ऑनलाइन बैच में बेटा आपको डीपीपी मिलेगी प्रत्येक चैप्टर की। चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, उनका वीडियो सॉल्यूशन होगा। प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन होंगे, उनका वीडियो सॉल्यूशन होगा। Vijay Education app में बेटा मॉडल पेपर आपको मिलेंगे, है ना। Vijay Education app के अंदर बेटा आपको चैप्टर वाइज टेस्ट मिलेंगे। Every Sunday Vijay Education app में बेटा टेस्ट होते हैं। तो या तो अगर आप खुद से प्रिपरेशन नहीं कर पा रहे हो तो आप ब्रह्मास्त्र बैच ज्वाइन कर लो Vijay Education app का। स्क्रीन पे नंबर दिख रहे हैं, ऑनलाइन बैच ज्वाइन करने के लिए कुछ पूछना चाहते हो तो जो नंबर दिखाई दे रहे हैं उन पे आप कॉल करके भी पूछ सकते हो या सीधा गूगल प्ले स्टोर से Vijay Education app download कर सकते हो। मेरे प्यारे बच्चों, सबसे बड़ी बात है, और बच्चे गलती क्या करते हैं वो भी मैं बता दूं। ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं, जब तक एग्जाम फाइनल नहीं होता तब तक वो एकदम इजी वे में एक एक चैप्टर को चार दिन पांच दिन लेके बैठ जाते हैं, ठीक है ना। इस आदत से बच्चों आप सिलेबस ही नहीं कर पाओगे। आप अपने डेली का जब तक टारगेट नहीं सेट करोगे, आप डेली का टारगेट टारगेट बनाएं। जैसे मान लो आज आपने आज आपने अपना पहले से ही टारगेट बना लिया कि भाई मुझे बायोलॉजी के अंदर, मुझे आज बायो में जेनेटिक्स वाला चैप्टर जो है वो रिवीजन करना है और मुझे जेनेटिक्स के आज 50 क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं। आपने ये पहले से तय कर लिया तो आप आज इसे आराम से कवर कर लोगे। आज अगर आपने पहले से तय कर लिया कि भाई मैं केमिस्ट्री के अंदर जैसे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है वो मैं कवर करूंगा, या एस और पी ब्लॉक है वो मैं कवर करूंगा। आपने एक चैप्टर का पहले से टारगेट बना लिया, ठीक है। आपने फिजिक्स के अंदर पहले से टारगेट बना लिया कि मैं ऑप्टिक्स के आज पूरी तरह से मैं ऑप्टिक्स का रिवीजन करूंगा और इसके कम से कम मैं 50 क्वेश्चन प्रैक्टिस करूंगा। तो बच्चों एक चैप्टर का रिवीजन करने में ज़्यादा से ज़्यादा तीन घंटे का समय लगता है, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता। और बायो में तो आप एक चैप्टर बच्चों दो घंटे में आराम से रिवाइज कर सकते हो। तो डेली आप जब सेल्फ स्टडी करते हो तो छः घंटे मिनिमम आप सेल्फ स्टडी कीजिए। अगर कोई चैप्टर बच्चों आप जो हैं एक दिन में अगर रिवाइज नहीं कर पा रहे हैं, इसका मतलब आपकी स्टडी करने की जो स्पीड है वो बहुत स्लो है। डेली एक चैप्टर फिजिक्स, एक केमिस्ट्री, एक बायो। पंजाब के स्टूडेंट ध्यान दें क्योंकि आपका एग्जाम जुलाई लास्ट में है, आपके पास काफी टाइम है बेटा, है ना। और आपका पेपर इजी आता है, काफी इजी पेपर आएगा, इसलिए कह रहा हूं आपको ज्यादा डिफिकल्ट लेवल पे नहीं जाना है। आपके जो न्यूमेरिकल है वो भी ज्यादा टफ नहीं आते हैं, बहुत सिंपल टाइप के फिजिक्स में न्यूमेरिकल आते हैं, कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। और आपको सारे क्वेश्चन अटेंड करने हैं पेपर में, एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, ध्यान रखना। मान लो आप आप एग्जाम देने के लिए बैठ गए, आपको पंद्रह क्वेश्चन नहीं आ रहे, बाकी आपने अटेंड कर लिए, तो जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहे हैं वो भी आपको करने हैं बेटा। अगर आप क्वेश्चन छोड़ के आ जाओगे तो आप ही को नुकसान है। समझ में आई बात? और जब भी एग्जाम में एक हमेशा कॉन्सेप्ट ध्यान रखें, जब भी आप एग्जाम देते हैं तो सबसे पहले आपको बायोलॉजी के क्वेश्चन अटेंड करने हैं, बायो के बाद में नर्सिंग एप्टीट्यूड, नर्सिंग एप्टीट्यूड के बाद में केमिस्ट्री, केमिस्ट्री के बाद में इंग्लिश, और सबसे लास्ट में बेटा फिजिक्स के क्वेश्चन करने हैं। और फिजिक्स में भी आप देखना स्टार्टिंग में बेटा डायरेक्ट जो क्वेश्चन है कॉन्सेप्ट बेस या थ्योरी वाले जो क्वेश्चन है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है वो करने हैं। कैलकुलेशन के क्वेश्चन जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है बच्चों वो सबसे लास्ट में करने हैं, ध्यान रखना आप। अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हो बेटा, देखो पंजाब के अंदर जो गवर्नमेंट कॉलेज है BSc नर्सिंग के या जो प्राइवेट कॉलेज है BSc नर्सिंग के, वो इंडिया के अंदर सबसे अच्छे लेवल पे हैं, ठीक है ना। बिल्कुल जी बच्चों, अगर हम बिना एग्जाम के बेटा डायरेक्ट एडमिशन लेते हैं तो BSc नर्सिंग कोर्स पंजाब में लगभग आठ लाख में कंप्लीट होता है। और अगर आप एग्जाम के थ्रू एडमिशन लेते हैं तो बहुत ही कम फीस में आपकी BSc नर्सिंग होती है। और BSc नर्सिंग की बहुत ज़्यादा डिमांड है बेटा, ठीक है ना। मैं प्रीवियस ईयर एग्जाम की बात करूं तो आप देखिए, देखें ये देखिए बच्चों को कॉलेज अलॉट हुई थी, इनमें से ज़्यादातर बच्चों ने Vijay Education app ज्वाइन कर रखा था। मैं कुछ आपको डेटा दिखा रहा हूं बेटा, आप खुद ही देखेंगे कि गवर्नमेंट कॉलेज जो है वो कितने नंबर तक अलॉट होती है। आपके एग्जाम में टोटल क्वेश्चन कितने आते हैं मुझे बताओ। PPMET के एग्जाम में क्वेश्चन कितने आते हैं? 100। एक क्वेश्चन 4 नंबर का है तो पूरा पेपर कितने नंबर का हुआ? 400 मार्क्स का पेपर होता है कि नहीं होता? अब आप देखना, देखें 400 मार्क्स का आपका पेपर होता है ना, तो मैं आपको दिखाता हूं कि बच्चे को गवर्नमेंट कॉलेज कितने नंबर तक मिला है, वो मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूं, ठीक है ना। यहाँ पे आप देखना बच्चों, ये देखिएगा, ये देखिए, ये बच्चों देखिए 296, 296 नंबर लाने वाले को भी यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज मिला है, ठीक है ना मेरे दोस्तों। जिसके 70% मार्क्स आए हैं उसको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हुआ है, आप खुद ही देख सकते हैं, ठीक है ना। ये देखिए 292 जिसके नंबर आए हैं उसको बेटा गोइंदवाल साहिब वाला कॉलेज मिला है, ठीक है ना। बिल्कुल जी, मैं और आपको दिखाता हूं, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूं। 288 जिसके आए हैं, 288 नंबर जिसके आए हैं उसे गवर्नमेंट कॉलेज मिला है। इधर देखिए 288 नंबर पर भी गवर्नमेंट कॉलेज मिला है। मैं और डाउन लेके जा रहा हूं आपको, ठीक है ना। ये देखिए गवर्नमेंट कॉलेज पटियाला 200 और 50 नंबर जो बच्चा लेके आया है 250, 250 पर भी बेटा आप देखिएगा गवर्नमेंट कॉलेज बच्चे को अलॉट हुआ है। अमृतसर का गवर्नमेंट कॉलेज 252 नंबर पे अलॉट हुआ है बेटा। तो मैं कहना ये चाहता हूं एससी कैटेगरी के अंदर अलॉट हुआ है वैसे, ठीक है ना। बिल्कुल जी, मैं आपको ये कहना चाहता हूं बेटा, जैसे कि ये ओबीसी कैटेगरी है, ओबीसी कैटेगरी में दो सौ चौपन नंबर 254 पे गवर्नमेंट कॉलेज मिला है। आप मुझे बताइए क्या बेटा आप 400 में से 300 नंबर नहीं ला सकते क्या? अगर आप 300 मार्क्स लेके आ जाते हो, 100% आपको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट होगा, कोई रोक ही नहीं सकता बच्चों, ठीक है ना। और ये आपका पेपर है, मैं तो हमेशा आपको दिखाता हूं बच्चों, पेपर तो आपका बहुत ज्यादा इजी लेवल का पेपर आता है। आप मुझे बताइए वन लाइनर क्वेश्चन है इसके अंदर, क्या डिफिकल्ट है भाई? एक एक लाइन वाले क्वेश्चन है, देखो तो सही आप, सिंगल लाइन वाले क्वेश्चन है, बहुत ही इजी पेपर आता है बेटा। ये 2023 वाला पेपर है और आपके सामने इंग्लिश तो बहुत ज्यादा इजी है, इंग्लिश ग्रामर तो। ये देखिए आप, ठीक है ना। तो इसलिए आपको कहना चाहता हूं बच्चों, अच्छी मेहनत करिए, बढ़िया मेहनत कीजिए। Vijay Education app में ब्रह्मास्त्र बैच को ज्वाइन करिए, लगातार क्लासें देखते रहिए आप, ठीक है ना, और कंटिन्यू रिवीजन करिए, डेली का अपना शेड्यूल बनाइए और अपना टाइम फालतू में वेस्ट मत करिए। पेपर जरूर इजी है, लेकिन इजी हुआ तो क्या हुआ, मेहनत तो करे करनी पड़ेगी ना। एंट्रेंस एग्जाम की अच्छी प्रिपरेशन तो करनी पड़ेगी। ये पेपर पैटर्न है। अब नर्सिंग एप्टीट्यूड आपके लिए एकदम नया है बेटा, आपने ये कभी नहीं पढ़ा होगा। तो Vijay Education app में बेटा जो नर्सिंग ऑफिसर्स होते हैं, एम्स के जो नर्सिंग ऑफिसर्स हैं, वो टीम Vijay Education app में इस नर्सिंग एप्टीट्यूड को पढ़ा रही है बेटा, ठीक है कि नहीं है? बिल्कुल जी। पिछली बार 2023 के अंदर भी विजय एजुकेशन में पढ़ने वाले बहुत बड़ी संख्या में बच्चों का सिलेक्शन हुआ था। मैं चाहता हूं इस बार आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिले, टॉप इंस्टीट्यूट मिले BSC नर्सिंग की। इसके लिए आप आज ही अपनी प्रिपरेशन को शुरू करें, शानदार मेहनत करें, डेली 10 से 12 घंटे स्टडी करें और अपने सिलेबस का पूरा एक सिस्टम बनाएं, अपना एक सिलेबस को कंप्लीट करने का एक प्लान बनाएं, एक टाइम टेबल बनाएं। एक बार मई में अपना पूरा सिलेबस कवर कर लें बेटा, फिर जून में 2 बार आप रिवीजन करिए, जुलाई में भी एक बार आप रिवीजन कीजिएगा। जितनी ज्यादा बार सिलेबस को रिवाइज करेंगे उतना ही आपको बेनिफिट है। थ्योरी भी पढ़िए, साथ में क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है ना? बिल्कुल। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, best of luck, thank you again. और फॉर्म आपके बेटा आने वाले हैं, फॉर्म के लिए अब ज्यादा इंतजार मत कीजिएगा। फॉर्म आपके 10 दिन या 15 दिन में कभी भी मेरे दोस्तों वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस बार चुनाव के मद्देनजर फॉर्म थोड़े लेट हो रहे हैं, तो फॉर्म का आपको इंतजार नहीं करना है। स्टडी कीजिए, आगे बढ़िए, यकीनन हमें कॉलेज मिलेगा और सेलेक्ट होंगे। Thank you so much, best of luck, God bless you बेटा, गॉड ब्लेस यू।